नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Guru Gyan Ayurveda यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आप सभी के बीच लेकर आया हूं shisham ka ped. मैं आज इसी से होने वाले फायदों के बारे में आप सभी को बताऊंगा। तो चलो दोस्तों, सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं, उसके बाद इससे होने वाले फायदों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, shisham ka ped बहुत ही बड़ा होता है तथा इसकी लकड़ी बहुत ही मजबूत होती है। इसकी लकड़ी का कई ऐसे फर्नीचर में उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसके पत्तों से लेकर इसके छाल, जड़, बीज सभी औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इस shisham ke ped को अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नामों से जाना पहचाना जाता है, जैसे कि कई जगहों पर इसे शीशो, टहली, बिराली, शीशम, शीशु, शिवस, सासम, टाली, नेलकर आदि अनेक नाम हैं इसके। तो आपने तो इसके बारे में जान ही लिया, तो चलिए अब जानते हैं इससे होने वाले फायदों के बारे में। दोस्तों, अगर आपके पेट में जलन रहता है तो आप इस शीशम के पत्तियों को लेकर इसका रस निकाल कर सेवन करें, इससे पेट की जलन में काफ़ी लाभ मिलता है। इसके अलावा अगर आपको किसी भी तरह का बुखार हो उसमें काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। मात्र इसके पत्तियों का रस और दूध दोनों को एक साथ गर्म करके सेवन करने से बुखार एकदम टूट जाता है। इसके अलावा दोस्तों, महिलाओं में होने वाली प्रॉब्लम जैसे कि लिकोरिया को ठीक करने में काफ़ी लाभ पहुंचाता है। अगर इसके पत्तियों के रस में थोड़ा सा मिश्री मिलाकर सेवन किया जाए तो लिकोरिया से काफ़ी राहत मिलती है। साथ ही यह साइटिका में काफ़ी मदद पहुंचाता है। अगर इसके छाल को लेकर दूध के साथ आग पर गर्म करके इसके रस को साइटिका पर मात्र इक्कीस दिनों तक लगातार मालिश करते हैं तो साइटिका जैसी बीमारी से काफ़ी राहत मिलती है। इसके अलावा अगर आपको दाद, खाज, खुजली, दिनाय, अपरस यानी किसी भी प्रकार का चर्म रोग हो गया है यानी त्वचा संबंधी समस्या है तो उसे ठीक करने में काफ़ी काम करता है। मात्र इसके तेल को लेकर त्वचा रोग यानी दाद, खाज, खुजली पर लगाते हैं तो काफ़ी लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, ये थे शीशम से होने वाले कुछ महत्वपूर्ण फायदे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।